हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू जेपी कोचिंग क्लास इनांसिंग योर लर्निंग आउटकम्स तो सामके साथ पंदरह पर जीके क्वीज के लिए हम लोग उपस्तित होते हैं तो जल्दी-जल्दी जुड़ जाएं और आज का कोड है डाबल वन जीरो वन एट जीरो एक ग्यारह जीरो एक असी ओके आपको ये कोड मेंटी.com पर इंटर करना होगा और अपने नाम डालने के बाद क्वीज में पाटिसिपेट कर लेना होगा तो जल्दी-जल्दी जुड़ जाएं जीके क्वीज के लिए अपने सारे सोशल साइट्स पर सेयर कर दे ताकि सारे लोग जुड़ पाएं फेस्बूक, वाटसेप, इंस्टाग्राम, सारे जगह सेयर कर दे. Now, we are going to start the quiz. इटानगर इस दे कैपिटल ओफ विच इंडियन स्टेट असाम त्रिपूरा अंधर पर्देश अरुनाचल पर्देश एंसर फास्ट और आप यह क्विच के कोड हमारे फेशबूक पेज जपी कोचिंग क्लास को लाइक करके फेशबूक जेपी डेली क्विच नाम के गृُप को ज्वाइन करके भी प्राव्ट कर सकते हैं तो जिन्होंने अभी तक जॉइन नहीं किया है वहाँ से जल्दी जल्दी कोड को देखकर जॉइन कर ले क्वीज स्टार्ट हो चुका है तो जल्दी जल्दी जॉइन कर ले एंट लेट सी दा रिजल्ट आप फर्स्ट कोश्चन और अरुनाचल पर्देश के बारे में कुछ जानते हैं यह भारत का उत्तर पुर्वी राज है नौर्थ इस्टन राज है और इसकी सिमाए बॉर्डर दक्षिन में असम से दक्षिन पूर में नागलेंड से साथीस्ट एंड पूर्वी में मैमार से और पक्षिम में भुटान से और उत्तर में तिबबत से मिलती है और इसकी से लाजेस स्टेट एमोंग सेवन सिस्टर आफ नौर्थ इस्टन इंडिया यह North Eastern India के साथो जो Seven Sisters बोलते हैं उनमें से सबसे बड़ा राज्य है CM कौन है यहां के? पेमा खांडू जी और गबर्नर बीडी मिस्रा जी और Official Language यहां का English है हिंदी भी बोली जाती है बट Official Language English है Okay, let us see the leaderboard And on the leaderboard The fastest is रितेश पंडे, सेकंड सत्याय, थर्ड पिंगू, फर्थ उज्वल सिंग, फिफ्थ अर्जुन राजपूत, रोशन, दिनेश, नेहा, ये सारे लोग, इनके नीचे बने हुए, ओके, लphones, लेत чно से कुस् soprat, चारे, जगे erटा कुष्छरी में, कौनार्क सन्PPלי, इनके स्टेंट रुए इंड्ट सेट, श्लुए थे जॉट अर्ट है, वेस्ट पेंगल जॉडिशा, उत्रप्रदेश खर राजस्तान, संधर फॉस्वा स्ट है, और वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों में शेयर कर दे ओके और थी टू वन टाइम सब्सक्राइब लेट सी हाव मेनी ओफिव गिवन दा करेक्ट अंसर 11 स्टुडेंट 11 विद्ध्यार्तियों ने सही उत्तर दिया है डाट इस उडिशा कोनार्क सन टेंपल उडिशा में स्तित है और कोनार्क सन टेंपल भारत के उडिशा राज जगनात पूरी से 35 किलोमेटर उत्तर पूर्व में कोनार्क नाम के सहर में स्तित है और यह मंदिल सुर्य देव को समर्पित है और पुरानों के अनुसार स्री कृष्ण के पूत्र साम्ब को उनके स्राप से जो कौन रोग हो गया था साम्ब ने कोनार्क में 12 वर्सों तक तपस्या की और सुर्य देव को प्रसंद किया था यह माना जाता है और सुर्य देव को रोगों का नासक माना जाता है इसलिए सुर्य देव ने साम्ब को रोग से क्या किया अजात कर दिया और इसी के वज़ा से साम्ब ने कोनार्क में सुर्य मंदिर बनाने का फैसला किया ओके, लेट एस सी दे लिडर बोर्ड, और अन दे लिडर बोर्ड, दे फास्टेस्ट इच, पुंच कुमार, रिटेस पंडे, फर्स्टे अभी भी, सत्या, थर्डे, राशन, अर्जुन राजपूत, दिनेश सिंह, ये सब उनके निच्छे बने हुए, ओके, लेट एस सी दे नेक्स्ट गॉस्टन, और अंसर फास्ट, तो गेत प्वेंट, प्वेंट, प्वेंट इच, विच चंट्री हैज ओन्ड फुट्बल, व्ल्ड कॉप, ओके, दो प्शन सार, अर्जन टिना, जर्मनी, ब्राजील, और फ्रांस, जल्दी 25 सेकेंड लेफ्ट, और अपने दोस्तों में वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें, ताकि जो लोग नहीं जुड़ पाएं, वो वीडियो देखकर अपने नॉलेज को बढ़ा सकें, ओके, और लाइक भी कर दें, ओके, एंड, 3, 2, 1, टाइम सब, लेट सी दे रिजल्ट, छेओ का उत्तर सही है, डाट इस ब्राजील, ब्राजील ने ज़्यादा फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता है, ओके, और फुटबॉल के बारे में जानते हैं, ये दो टीम के बीच, इस बाहर मैदान में खेले जाने वाला, खेल है, जिसे आउट डोर खेल भी कहा जाता है, और इस खेल को, saucer के नाम से भी जाना जाता है जिसे goal car गेंद के साथ खेला जाता है मतलब round goal okay football round होता है और यह लगबग football लगबग 150 countries में खेला जाता है और सबसे पहले England में 19th century के मध्य में खेला गया था okay in the mid of 19th century और यह खेल में एक ग्यारा प्लेयर दोनों साइट से होते हैं okay let us see the leaderboard and on the leaderboard the fastest is रितेस पांडे second पर रोशन है third अर्जुन राजपूत पुंच कुमार अंसू सत्या दिनेश यह सारे लोग उनके नीचे बने हुए ओके ज्यादा से ज्यादा उत्तर दे और करेक्ट उत्तर दे चलते हैं अगले कोस्चन की तरफ अपने अपने स्क्रीन पर देखें और क्वेस्चन है हुआज नोन अज दे इंडियन नेपोलियन ओके दा ओप्शन चार बिम्बी सार समुन्द गुप्त चंद्र गुप्त असोका 35 सेकेंड लेफ्ट ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करे ताकि और लोग जुड़ पाए ओके ये क्विज डेली बेसिस पर होती है तो आप ज्यादा से ज्यादा से शेयर करे ताकि और लोग जुड़े और कॉंप्टिशन को और मज़ेदार बनाए ओके एंड थ्री टू वान टाइम सब प्राचिन काल के गुपता इंपायर से ये साशक था और ये वाज दसन अफ चंदर गुपत वन और कुमारा देभी ये कुमारा देभी लिच्वी प्रिंसेज थी ओके और ये वाज इस काल इंडियन नेपोलियन बिकाज अफ इस ग्रेट मिलिटरी कमरेखा ऋ्ये वाज लाजिर अके लाजर के ला वाज ओचना इंदन नपोलियन ये लाज़ से लीडर बोर अलेट नेश पंदट है own ये उनलिडर ओड च्थी Sweet इस ये स्पांड है, रोशन शेकेंड है, अंशु थर्ड, सत्या फोर्थ है, अर्जुन राजपूत फिफ्थ है, दिनेश सिंह शिक्ष्थ है, ये सारे लोग निचे पोजिशन पर बने हुए है, ओके, no problem, let us go toward our next question, and the question is, general election in India, hold after how many years, okay, the options are 4, 6, 5 or 1, answer first, 30 second left, और वीडियो को लाइक कर दे, और अपने दोस्तों में, शेयर कर दे, okay, 10 second, answer first, and 3, 2, 1, time's up, let's see, how many of you have given the correct answer, 10 student have given the correct answer, that is 5, आम चुनाओ, भारत में, हर एक 5 साल के बाद, conduct कराई जाती है, okay, and let us know something about general election, the members of Lok Sabha, house of the people, or lower house of India's parliament, इसे house of the people भी बोलते हैं, Lok Sabha को, are elected by, being voted by, all adult citizens of India, जितने भी 18 साल के उपर नागरिक हैं, उनके द्वारा, Lok Sabha के member को, elect किया जाता है, okay, from a set of candidates, who stand in their constituencies, और उन candidates को, जो, उस constituency में, खड़े होते हैं, okay, and every adult citizen of India, can vote only in their own constituency, जो भी adult citizen है, 18 एज के उपर हैं, वो अपने अपने constituency में, vote कर सकते हैं, okay, let us see the final leaderboard, and on the final leaderboard, the fastest is विशाल दूबे, okay, but number one position पर रिटेश पन्डे हैं, with 4943 points, okay, we congratulate to रिटेश पन्डे, for becoming topper in the GK quiz, ओके, second एर रोशन, third एंसू, सत्या, अर्जुन राजपूत, ओके, ये सारे लोग, उनके बाद, नीचे वाले position पर साएं, okay, and last, revise more videos, from our YouTube channel, सारे वीडियोज के, dedicated playlist, बनाए हुए हैं, आप ज्यादा से ज्यादा रिविजेन करें, ताकि आप टॉपर बनें, okay, और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और सेयर कर दें, ताकि और लोग जुड़ें, okay, ठैंक्यू, जैहिन, जैवारत,